Hello friends, welcome to Sonam fashion. Blouse का डिज़ाइन बनाएंगे। blouse के बैक पार्ट की लंबाई ली है साढ़े तेरह इंच, ये रेडी होकर साढ़े बारह इंच का बनेगा। शोल्डर साढ़े पाँच इंच, आर्म होल साढ़े पाँच इंच, सीना के लिए साढ़े नौ इंच एंड कमर नौ इंच रखी है। blouse का साइज आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। गले की मार्किंग करेंगे तो ऊपर के साइड से गले की चौड़ाई रखी है मैंने ढाई इंच। गले की लंबाई के लिए साढ़े नौ इंच पर निशान लगाया है। नीचे की तरफ से गले की चौड़ाई तीन इंच रखेंगे। एक बॉक्स बनाएंगे। इसके बाद देखिए हमें गले को मटका का शेप दे देना है। ये देखिए कुछ इस तरीके से हम गले को शेप देंगे। गले की मार्किंग हो गई है। इसी मार्किंग पर हम इसकी कटिंग कर लेंगे। इसे साइड में करेंगे। सबसे पहले मेन फैब्रिक लेंगे। मेन फैब्रिक के ऊपर हमें अस्तर को रखना है और इसे पिन लगाकर अच्छे से सिक्योर कर लेंगे। इसके बाद हम लगाएंगे इसके गले में सिलाई। सिलाई हम यहाँ पर एक पैर या हाफ इंच का मार्जिन छोड़ते हुए लगाएंगे। आप चाहें तो यहाँ पर पेपर पेस्टिंग का भी यूज कर सकते हैं या पाइपिंग भी बना सकते हैं इसमें। इसके बाद देखिए गले के अंदर का जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे कट करके निकाल देंगे और गले के किनारे हमें छोटे-छोटे से कट लगाने हैं। कट लगाने के बाद देखिए हमें अस्तर को इस तरीके से पलटना है अंदर की तरफ और एक सिलाई हमें अस्तर के बिल्कुल किनारे लग, लगानी है। अस्तर को हमें अच्छे से पलटते जाना है बिल्कुल टाइटली और अस्तर के बिल्कुल किनारे सिलाई लगाते आनी है। इसके बाद देखिए हम अस्तर को अंदर की तरफ पलट देंगे कुछ इस तरीके से और दूसरी सिलाई हमें लगानी है इसके ऊपर फिनिशिंग के लिए बिल्कुल किनारे किनारे। ये फिनिशिंग वाली सिलाई लगाएंगे हम बिल्कुल गले के किनारे। गला हमारा बनके कंप्लीट हो चुका है। इसे उल्टा करेंगे और इसकी ऑलराउंडर स्टिचिंग कर लेंगे। चारों तरफ से हमें इसमें सिलाई लगा लेनी है मेन फैब्रिक एंड अस्तर को जोड़ते हुए। सिलाई लगाने के बाद जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है कट करके निकाल देंगे।
<coughs> अब लगाएँगे हम इसमें कमर पट्टी। कमर पट्टी लगाने के लिए मैंने यहाँ पर ये दो इंच चौड़ी अस्तर की पट्टी ली है कट करके। पट्टी को डबल फोल्ड करेंगे और इसमें एक साइड से सिलाई लगाएँगे। एक सिलाई लगाने के बाद पट्टी को पलटते हुए दूसरी सिलाई पट्टी के ऊपर लगाएँगे और अब हमें पट्टी को अंदर की तरफ पलटते हुए इसके ऊपर एक सिलाई और लगा लेनी है। कमर पट्टी कंप्लीट हो चुकी है। अब लगाएंगे हम इसमें बैक टक्स के लिए निशान, जो कि हमें बीचों बीच सेंटर से लगाना है, दोनों साइड साढ़े चार चार इंच पर। बैक टक्स की लंबाई हम ऊपर की तरफ चार इंच रखेंगे, आप चाहें तो साढ़े चार भी रख सकते हैं। इसी निशान पर पलटते हुए बैक टक्स की सिलाई लगा लेंगे। सेम इसी तरीके से हमें दूसरे बैक टक्स की सिलाई भी लगा लेनी है। इसे साइड में करेंगे। डिज़ाइन बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ये दो इंच चौड़ी पट्टी ली है कट करके। पट्टी को डबल फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर एक सिलाई लगाएंगे। एक सिलाई लगाने के बाद किसी भी नुकीली चीज़ की हेल्प से इसे पलट कर सीधा कर लेंगे। सीधा करने के बाद इसे हल्के हाथों से प्रेस कर लेंगे। इसे साइड में करेंगे। इसके बाद देखिए मैंने यहाँ पर एक चौकोर शेप में कटा हुआ कपड़ा लिया है और इनकी लंबाई चौड़ाई रखी है दो बाई दो इंच। इन पीसेस में से हम ट्रायंगल्स बनाएंगे और ट्रायंगल्स के ऊपर हमें सिलाई लगा लेनी है। सेम सभी पीसेस को हमें ट्रायंगल्स बनाकर सिलाई लगा लेनी है। सिलाई के बाहर जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे कट करके निकाल देंगे। <coughs> इन्हें भी साइड में करेंगे। अब हम लेंगे blouse. blouse को डबल फोल्ड करेंगे और बीचों बीच सेंटर में एक निशान लगाएंगे नीचे की तरफ। इसे ओपन करेंगे और ये जो हमने बीचों बीच सेंटर निशान लगाया है, इसी निशान से हमें दोनों तरफ निशान लगाना है एक एक इंच पर, यानी कि हमें दोनों तरफ इस निशान से एक एक इंच पर एक निशान लगा लेना है। नीचे से ऊपर तक अच्छे से मार्क कर लेंगे। इसके बाद जो हमने पट्टी बनाकर रेडी की थी उस पट्टी को लेंगे और देखिए इस तरीके से रखते हुए इसमें सिलाई लगाना है। ऊपर की तरफ से हमें लगभग हाफ इंच छोड़ देना है और नीचे की तरफ से भी हमें थोड़ा सा छोड़ देना है। उसके बाद हमें पट्टियाँ अटैच करनी हैं। तो यहाँ पर टोटल चार पट्टियाँ अटैच हुई हैं हमारी। दूसरी साइड भी हम इन्हें अच्छे से सेट करते हुए सिलाई लगा लेंगे। जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है पट्टियों का उन्हें कट करके निकाल देंगे। इसके बाद देखिए हम गले के किनारे ये जो लगाए हैं हमने पट्टियाँ, इनके ऊपर हमें लेस को अटैच कर देना है। इन पट्टियों को अच्छे से हमें दबा देना है लेस के नीचे। ये देखिए इस तरीके से हमें लेस को अटैच करते आना है इसके ऊपर।
अब लगाएंगे हम गले के किनारे ट्रायंगल्स जो हमने बनाए थे। ये देखिए, इस तरीके से गले के किनारे से रखते हुए हमें इन ट्रायंगल्स को अटैच करना है। ट्रायंगल्स हम पास-पास रखेंगे। जहाँ से हमने पट्टियाँ लगाई थी वहाँ पर हमें ट्रायंगल्स को नहीं लगा देना है, बीच में छोड़ देना है। बाकी पूरे गले में हम ट्रायंगल्स को अच्छे से अटैच कर लेंगे। पूरे गले में ट्रायंगल्स लगाने के बाद हम लगाएंगे इसके ऊपर लेस। ये देखिए, गोल्डन कलर की लेस ली है और अब हम गले के किनारे से अटैच करेंगे। लेस लगाते टाइम हमें याद रखना है जो हमने ट्रायंगल्स लगाने हैं, ट्रायंगल्स का सारा कपड़ा हमारा लेस के नीचे दब जाना चाहिए। अच्छे से दबाते जाएंगे हम और इसके ऊपर सिलाई लगा लेंगे। सारे ट्रायंगल्स लगा कर रेडी कर लिए हैं। इसके बाद मैंने लिए हैं यहाँ पर ये गोल्डन कलर के बीड्स और इन बीड्स को देखिए हमें ट्रायंगल्स के किनारे यानी कि कोने पर अटैच करते जाना है। कुछ इस तरीके से हम सभी ट्रायंगल्स को सॉरी सभी बीड्स को ट्रायंगल्स में अटैच कर लेंगे। <coughs> इसको ये जो नीचे हमने पट्टियाँ लगाई हैं, पट्टी के बीच में हम सुई डालेंगे, दोनों कॉर्नर को उठाएंगे कुछ इस तरीके से और इसके बीचों बीच सेंटर में हमें एक मोती को टक कर देना है। ये देखिए कुछ इस तरीके से। सेम इसी तरीके से हमें चारों पट्टियों के बीचों बीच सेंटर में मोती को टक कर देना है। जिस तरीके से हमने पहली पट्टी में मोती को अटैच किया है, दोनों कॉर्नर को उठाएंगे और इसके बाद हमें मोती को टक करना है ताकि ये बो शेप में आ जाए। सो देखिए कुछ इस तरीके से हमारा blouse का डिज़ाइन बनके कंप्लीट हुआ है। फाइनल लुक कुछ इस तरीके से आया है। वीडियो पसंद आए
या थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगे तो मेक श्योर वीडियो को लाइक तथा चैनल को Subscribe करें। धन्यवाद।